आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, एक बजे के खास खास समाचारों के साथ मैं माधुरी। देश में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा साढ़े छब्बीस लाख के करीब पहुँच गया है। पिछले 24 घंटों में साढ़े अट्ठावन हजार नए मामले सामने आए। इस दौरान 941 लोगों की मौत हुई और मृतकों का आंकड़ा पचास हजार नौ सौ इक्कीस पर पहुँच गया। सबसे ज्यादा प्रभावित महाराष्ट्र में सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख अट्ठावन हजार से ज्यादा हो गई है और दो सौ अट्ठासी लोगों की मौत होने से मृतकों का आंकड़ा बीस हजार को पार कर गया है। संसद भवन ऐनेक्सी में आज सुबह आग लग गई। आग लगने की सूचना पर सात दमकलों की मदद से काबू पाया गया। आग लगने के वास्तविक कारणों का अभी पता नहीं चला है, लेकिन माना जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से ये आग लगी थी। उत्तरी कश्मीर के बारामूला जिले में आज एक आतंकवादी हमले में CRPF के दो जवान और एक विशेष पुलिस अधिकारी शहीद हो गए। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि करीरी पट्टन के नजदीक सुबह आतंकवादियों ने CRPF और पुलिस के दल पर अंधाधुंध गोलीबारी की। इससे पहले बारामूला जिले के सोपोर में रविवार को भी आतंकवादियों ने सुरक्षा बलों पर गोलियाँ चलाई थी। अब पुराने सोने या गोल्ड ज्वेलरी को बेचने पर तीन फीसदी का वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी चुकाना पड़ेगा। केरल के वित्त मंत्री थॉमस इसाक ने इस बात की जानकारी दी। इसका मतलब ये है कि लोगों को पुरानी ज्वेलरी बेचने पर मुनाफा पहले से कम हो जाएगा। थॉमस इसाक ने बताया कि हाल ही में राज्यों के वित्त मंत्रियों के एक समूह ने पुराने सोने और आभूषणों की बिक्री पर तीन फीसदी जीएसटी लगाने के प्रस्ताव पर सहमति बन गई है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक इस मंत्री समूह में केरल, बिहार, गुजरात, पंजाब, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल के वित्त मंत्री शामिल हैं। बिहार में जनता दल यूनाइटेड के मंत्री श्याम रजक को पार्टी से निकाले जाने के बाद उन्होंने विधानसभा स्पीकर विजय चौधरी को अपना इस्तीफा दे दिया है। गौरतलब है कि श्याम रजक पार्टी छोड़ने वाले थे। इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें मंत्री पद और पार्टी से हटा दिया था। इस बीच खबर यह है कि राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। माना जा रहा है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही तेजस्वी यादव श्याम रजक को पार्टी में शामिल कराएँगे। बीते कई दिनों से श्याम रजक आरजेडी के संपर्क में थे। गुजरात के खेड़ा जिले के वसो क्षेत्र में आज एक सड़क हादसे में कार में सवार दो महिलाओं समेत पाँच लोगों की मौत हो गई, जबकि चार अन्य घायल हो गए। ये लोग आणंद से अहमदाबाद अपने घर की ओर जा रहे थे। ये दुर्घटना दो कारों के टकरा जाने से हुई। न्यूजीलैंड में कोविड 19 को देखते हुए आम चुनाव को चार सप्ताह यानी 17 अक्टूबर तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। न्यूजीलैंड में 19 सितंबर को आम चुनाव होना था। गौरतलब है कि पिछले हफ्ते न्यूजीलैंड में 102 दिनों में पहली बार कोरोना के नए मामले दर्ज किए गए।
अमेरिकी अखबार की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ फेसबुक और व्हाट्सएप को नियंत्रित करते हैं, इसके जरिए नफरत फैलाते हैं। वहीं बीजेपी नेता और संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने पलटवार किया। विवाद इतना बढ़ गया है कि फेसबुक को सफाई देनी पड़ी है। इस बीच फेसबुक इंडिया की पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर अंखी दास ने धमकी देने के मामले में दिल्ली पुलिस में एक शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। हालांकि डीसीपी ने बताया कि इस मामले में अभी एफआईआर नहीं दर्ज की गई है। शिकायत में अंकी दास ने कहा है कि ऑनलाइन पोस्टिंग कंटेंट के जरिए उनके जीवन को खतरा है। पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच दूसरे क्रिकेट टेस्ट मैच का चौथा दिन भी बारिश से बुरी तरह प्रभावित रहा। रविवार को 10.2 ओवर का ही खेल हो पाया। मैच ड्रॉ की तरफ बढ़ चला है। इंग्लैंड पहला मैच जीतकर तीन मैचों की सीरीज में एक शून्य से आगे है। तो ये थे अब तक के खास खास समाचार। इजाजत दीजिए, नमस्कार।
खबरों की हलचल और देश विदेश का मिजाज आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.